हेलो दोस्तों, मैं हूँ दिनेश केओरा। चैनल फाइव हिंदी पे आपका स्वागत है। आज बात करते हुए मन बहुत दुखी है। एक ही प्रश्न है मन में, हम वोट क्यों दें, किस लिए वोट दें, किसको वोट दें? लोकतंत्र का महापर्व चुनाव, लोकतंत्र एक उत्सव है, उस उत्सव का हम भागीदार बनते हैं क्योंकि हम भारत के नागरिक हैं। हम जाते हैं वहां पे खुशी-खुशी वोट देते हैं और अगर हमारा कैंडिडेट जीत जाता है तो हम खुशियां मनाते हैं मनाते हैं लेकिन ये नहीं पता कि दो तीन महीने के बाद वो पार्टी बदल के दूसरी जगह चला जाता है। पूरे भारत में एक भगदड़ मची हुई है, हर व्यक्ति एक पार्टी की ओर भाग रहा है, भाजपा की ओर। कांग्रेस हो, समाजवादी पार्टी हो, बाकी पार्टी हो, टूट टूट के लोग वहां जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि एक कोई विपक्ष का जहाज डूब रहा है और वहां से सब भागने के चक्कर में है। अजीब सी परिस्थिति पैदा हो गई है। लोकतंत्र अब कहां का लोकतंत्र साहब, अब तो ये बिकाऊ तंत्र है। यहां पे अब सब खरीदार बचे हैं और बिकने वाले बचे हैं। कोई खरीद रहा है, कोई बेच रहा है। दुबई में एक इंटरनेशनल फेस्टिवल होता है साल में एक बार, जहां पूरी दुनिया से चीजें बिकने के लिए आती हैं, लाखों करोड़ों लोग उसको विजिट करते हैं। आजकल इंडिया में भी ऑक्शन चल रहा है, ग्रेट इंडियन पॉलिटिकल सेल चल रहा है, हर राज्य में चल रहा है साहब। विधायकों की, संसद सदस्यों की खरीद फरोख्त या यहां से वहां छलांग मारने की प्रक्रिया जारी है नैतिकता के नाम पे। कौन सी नैतिकता साहब? नैतिकता गई तेल लेने, ईमानदारी गई तेल लेने। जब सारे के सारे सदस्य बिकने को तैयार बैठे हैं राजनीति में, तो ये हमारे कौन से कर्णधार बनेंगे? ये देश का क्या उद्धार करेंगे? ये बिकने वाले लोग देश का क्या उद्धार करेंगे? और ये खरीदने वाले लोग जो हैं वो देश का क्या उद्धार करेंगे? जब सारी की सारी दौड़ और लड़ाई सत्ता की कुर्सी के लिए हो, तो फिर देश की कौन सोचेगा? कौन सा देश, कैसा देश? और हजार साल इसलिए तो गुलाम रहे हम साहब। प्रश्न उठता है, मैं वोट देने अब क्यों जाऊं? अब मैं वोट नहीं देने जाऊंगा। मेरे साथ हो सकता है लाखों करोड़ों लोग भी वोट देने अब ना चाहें, क्योंकि लोकतंत्र अब ना एक पर्व है ना एक उत्सव है। लोकतंत्र बन गया अब खरीद फरोख्त का एक उत्सव, sale and purchase and great auction, great Indian auction, the great Indian political sale. कुछ भी खरीदो, कुछ भी बेचो, यहाँ पे हर विधायक, हर संसद सदस्य कहीं ना कहीं से प्रलोभन से, थ्रेट से, इससे उससे बिकने को तैयार है या कोई खरीदने को तैयार है। एक मंडी लगी हुई है साहब। श्याम बेनेगल की एक पिक्चर आई थी मंडी, मंडी लगी हुई है, यहाँ पे सब चीज बिक रही है। नैतिकता की बात करते हैं ऊपर बैठे लोग, ये भारत को नया राह बताएंगे, ये भारत को नया देश बनाएंगे।
हद हो गई साहब, चाहे गोवा हो, कर्नाटका हो, बंगाल हो, संसद के अंदर टीडीपी के चार एमपी चले गए और भी जाने को तैयार बैठे हैं। अभी एक राज्यसभा के एसपी के मेंबर ने भी रिजाइन कर दिया, वो भी बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं। हम वोट क्यों दें? कौन सा लोकतंत्र है? लोकतंत्र है नहीं। अब दरअसल भारत चीन बन गया है। भारत का बड़ा ख्वाब था कि हम इकोनॉमिकली चीन बन जाए, लेकिन पॉलिटिकली चीन बन गया। अगले पाँच साल में मुझे हैरानी नहीं होगी अगर पूरे भारत के अंदर, पूरे भारत के अंदर एक ही पार्टी केंद्र में होगी और एक ही पार्टी सारे राज्यों में होगी। एक भी राज्य ऐसा नहीं बचेगा जहाँ पे भाजपा शासन नहीं करेगी। वहाँ पे कोई सवाल नहीं उठाएगा। सवाल तो अब भी खैर कोई नहीं उठा सकता, कोई सवाल नहीं होंगे, कोई पूछेगा नहीं। चीन में कोई नहीं पूछता साहब, भारत में भी कोई नहीं पूछेगा कुछ सालों में। यही होगा, यही होने जा रहा है। तो पॉलिटिकली भारत चीन बनता जा रहा है। मोदी जी हमेशा कहते थे कि स्ट्रांग विपक्ष होना चाहिए, लेकिन राजनीतिक विश्लेषक इस बात को मानते हैं कि इंडिया में जितने भी ऐसे राजनीतिक वक्तव्य दिए जाते हैं, मतलब उसका उल्टा होता है। स्ट्रांग विपक्ष का मतलब यहाँ पे इंडिया में स्ट्रांग विपक्ष नहीं, विपक्ष ही नहीं चाहिए। अब स्ट्रांग की तो बात छोड़िए, वीक भी नहीं चाहिए, अब तो कमजोर भी नहीं चाहिए। भाजपा कहती है कि हम सरकारों को गिराने में हमारी कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन अगले दिन से सरकार गिराने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। खरीद फरोख्त, ओपन सेल, कोई इस रिसोर्ट में जाके बैठा, कोई उस रिसोर्ट में जाकर जाके बैठा, कोई इस पार्टी के हवाई जहाज में ट्रैवल कर रहा है, कोई उस पार्टी के हवाई जहाज में ट्रैवल कर रहा है, कोई जाके मान मनोबल कर रहा है, कोई जाके बोल रहा है कि वापस आ जाओ, हम तुमको मंत्री पद दे देंगे। गोवा से पूरी पार्टी शिफ्ट होकर एक पार्टी की ओर चली जाती है और वो सारे के सारे जो जनता के वोट का मर्डर करते हैं, हत्या हत्या करते हैं, उनको जाके वहाँ मंत्री बना दिया जाता है साहब। ये नैतिकता खरीद और फरोख्त की, यहाँ बेचने वाले भी वही हैं, खरीदने वाले भी वही हैं, सब बिकने को तैयार बैठे हैं। यहाँ पे कुछ कहेंगे कि हम नैतिकता में विश्वास करते हैं। जी हाँ, आप जब खरीद फरोख्त करते हैं तो वो नैतिकता नहीं होती, अनैतिकता होती है। जब आप इन चीज़ों को बढ़ावा देते हैं तो अनैतिकता ही होती है। विजय वर्गीय के खिलाफ एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट आ गया प्रधानमंत्री जी का कि किसी का बेटा बख्शा नहीं जाएगा, लेकिन आज एक महीना होने को आ गया, कोई एक्शन नहीं है साहब, कुछ पता ही नहीं है। फिर बाद में कहा गया टालने को कि जो स्टेट लीडरशिप है वो एक्शन लेगी, कहीं कोई एक्शन नहीं होता। भाजपा के बड़े सारे मंत्री हैं बड़बोले या कुछ सदस्य हैं, साक्षी महाराज, गिरिराज सिंह, कुछ ना कुछ बोलते रहेंगे। जो चीज भारत भाजपा को सूट कर जाएगी उसको चुप हो जाएँगे, जो सूट नहीं करेगी बोलेंगे पर्सनल वक्तव्य, हमें इससे कुछ लेना देना नहीं है, पार्टी की लाइन नहीं है। तो ईमानदारी गई तेल लेने, नैतिकता गई तेल लेने, मोरालिटी गई तेल लेने।
पता नहीं क्या होने जा रहा है। मूल प्रश्न वापस आता है, हम वोट क्यों दें? क्या ये लोकतंत्र है अब? क्या लोकतंत्र का पर्व का मतलब है कि हम अपनी मर्जी से कोई कैंडिडेट चुने, उन्हें वोट दें? और वोट क्यों दें अगर वो जीतने के बाद भी दूसरी पार्टी में चले जाएँगे, बिकने को तैयार बैठे हैं, कोई एक करोड़ में, कोई दस करोड़ में, कोई सौ करोड़ में। ग्रेट इंडियन पॉलिटिकल सेल, बाजार लगा हुआ है साहब। अब हम वोट नहीं देंगे, मैं तो नहीं दूँगा अब। इसलिए नहीं दूँगा कि इस वोट की अब कोई कीमत नहीं है। अगर मेरे वोट से कोई जीत भी जाता है तो फिर भी वो उसके जीतने के बाद मैं हार जाता हूँ, क्योंकि वो फिर वहीं चला जाएगा। तो वोट क्यों दें हम? भारत ही वोट क्यों दे? कौन सा लोकतंत्र का उत्सव है ये, कौन सा पर्व है साहब? सब बेकार की बातें हैं। अब यहाँ विपक्ष की जरूरत नहीं है, विपक्ष है भी नहीं, जरूरत भी नहीं। स्ट्रांग विपक्ष तो छोड़िए, वीक विपक्ष की भी जरूरत नहीं है। अब हम भारत एक राष्ट्र एक पार्टी है। भारत वास्तव में चीन बन गया, आप सबको बधाई हो। फैसला आपके हाथ में है। मैंने अपनी बात कही आपसे, आप सोचिए हम कहाँ जा रहे हैं। क्या लोकतंत्र में ये दिन भी देखने बाकी थे? नाम लोकतंत्र है। मैंने कभी ऑस्ट्रेलिया के अंदर, इंग्लैंड के अंदर, ब्रिटेन के अंदर, अमेरिका के अंदर कभी एमपीज को ऐसे बिकते नहीं देखा साहब। कभी कोई खबर नहीं आई निकल के कि वहाँ पे कोई बिकता है ऐसे, कभी खबर नहीं आई वहाँ कोई खरीदा जाता है, क्योंकि वो लोकतंत्र है। हम एक भीड़ तंत्र हैं साहब। हम लोकतंत्र के नाम पे एक धब्बा है इस समय। लोकतंत्र का जो चुनाव है अब उत्सव नहीं रह गया है। ये उत्सव उनके लिए जो बिकने और खरीदने को तैयार बैठे हैं, उनका उत्सव है, हमारा नहीं साहब। हम तो बेवकूफ इंडियन नागरिक हैं जो जाके वोट दे के आते हैं, क्योंकि हमारे वोट की कोई कीमत ही नहीं है सर। आपकी इच्छा है वोट देना दीजिए, मैं तो नहीं दूँगा। मेरे लिए अब लोकतंत्र एक पर्व नहीं रह गया। लोकतंत्र में चुनाव अब एक ढकोसला है, एक फ्रॉड बन के रह गया है। फैसला आपके हाथ में है। शुक्रिया आपका।